दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता है कि one U I four point zero अभी अपडेट जो है नहीं आया है और अभी ये बीटा भी नहीं आया है, लेकिन जैसे ही बीटा अपडेट रिलीज़ होगा तो मैं इसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। तो आज का जो वीडियो है उसमें मैं आपको बताऊं कि आप अपने किसी भी सैमसंग डिवाइस में one U I four point zero की तरह थीम जो है इंस्टॉल कर पाएंगे। ये ऑफिशियल थीम है, लगभग आपकी हूबहू फोर पॉइंट ज़ीरो की तरह है। तो मैं ऐसा नहीं बोल सकता कि पूरी तरह फोर पॉइंट ज़ीरो की तरह, लेकिन कुछ हद तक ये हमारी one U I four point zero की तरह लुक देती है देखने में। और मैं आपको दो थीम्स बताऊंगा, तो दोनों थीम्स आपने डाउनलोड करनी है और कैसे करनी है कैसे नहीं वो मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। तो मेरा वीडियो यहाँ पे पूरा अपने ध्यान से देखना है, ठीक है। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैं आपको दो थीम्स यहाँ पे बताऊंगा, तो वो कौन सी है, ठीक है। पहले आप मैं आपको अप्लाई करके यहाँ दिखाऊंगा कैसी है। अगर आपको अच्छी लगेंगी तो आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो डाउनलोड कैसे करनी है वो भी मैं इसके वीडियो में अंत में आपको दिखाऊंगा। तो मैं इस तरफ में जाऊंगा, तो मैंने यहाँ पे दो थीम्स ऑलरेडी यहाँ पे डाउनलोड करके रखी हुई हैं, वो कौन सी है, ठीक है, टॉप की दो, ठीक है। पहले मैं आपको ये वाली थीम यहाँ पे दिखा लेता हूँ, ठीक है। अप्लाई करते हैं, ये बिल्कुल ही मुफ्त में है, फ्री में है, इसमें कोई भी आपको ट्रायल वर्जन नहीं मिलता है, फुल वर्जन थीम्स हैं। तो इसको मैं अप्लाई करके यहाँ पे दिखाता हूँ, फिर आप इसे ट्राई ज़रूर करना, ठीक है। तो आप देखते हो, है ना, बिल्कुल कमाल की, इसका वॉलपेपर कितना अच्छा लग रहा है देखने में, देख सकते हो यहाँ पे। तो इसका आप मेन्यू देख सकते हैं, यहाँ पे इसके आइकन्स देख सकते हैं, हूबहू one U I four point zero की तरह, एंड्रॉयड ट्वेल्व की तरह है। नोटिफिकेशन पैनल भी आपका यहाँ पे ब्लैक हो चुका है, डार्क हो चुका है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। तो आप देख सकते हो यहाँ पे, है ना, कमाल की सेटिंग्स आप देख सकते हो, सेटिंग भी काफ़ी बढ़िया यहाँ पे दिख रही हैं। अब मैं आपको सेकंड थीम यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ध्यान से देखना, <clears throat> थीम वाले ऑप्शन में जाएंगे यहाँ पे, फिर से माई स्टफ, ये जो थीम है ये मुझे काफ़ी इंस्टॉल करना अपने फ़ोन में, अप्लाई करना, तो यहाँ पे अप्लाई हो चुकी है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, आइकन्स देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल ही मस्त हो चुके हैं, बिल्कुल ही अमेजिंग हो चुके हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे वॉलपेपर बहुत ही अमेजिंग है और नोटिफिकेशन पैनल तो आपका नॉर्मली जैसे रहता है वैसे ही है। बाकी इन दोनों थीम्स का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप वहाँ से जाके इन थीम्स को इंस्टॉल कर सकते हैं। अभी फ्री चल रही है, आगे आने वाले टाइम में शायद ये पेड भी हो सकती है। तो ये था आज का video. So bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।